मैं सब कुरंगी EVM Cosway Interchange में मौझूद हूँ और यह इसका आउट साइड वियू है लासमे मेरा आप लोगो बताया था कि जो मिट्टी यहां तक रोकी गई है इसको जो इससा रहा गिया है इसको मिट्टी डाल डालके कंटीनु करेंगे और यहां पर लाके मिट्टी से इसको क्टीन करेंगे इसको पार चल रही है थैट भी नहीं यहां पर मौझूद है ऑर पंप भी यह आपर क्रेण भी नहीं पर मौझूद है जो के के इससको भराई का गाम कर रही है डट्सलिप जो साइट पे जो इसफ़क बीम है उसकी इसफ़क भराई चल रही है यह आपके सामने है कुरंगी इवीम कॉजवेट इंटर चेंज सेंटर पॉइंट से मैंने लास लिए आपको बताया था कि गाड़ियां डैवर्ट की जाएंगी टोटल यहां पे रोड वगरा बना के रोड जो इस फक्त बनावा है उसको बंद कर दिये जाएगा और गाड़ियां यहां से आने जाने का काम करेंगी यह टोटल यहां की डैव पुड़ा सब मैंने आपको पहले ही बताया था रिस्ट्रेक्टर वाली बात होती है जब काम उपर हो रहा हो नीचे आप इस तरह भूमें फिर हैं मैं देखता हूं अगर जहां जा सकता है यह सब्सक्राइब यहां पर इसका फोल्डिंग वगरा का काम चल रहा है पीमें ल अमीद है वीडियो आपको पसंद आएगी यह एक टोटल व्यू इसका आउट साइड आल तराम लोगी सब्सक्राइब का दिया शुपिया इस पर एक पीसरा ट्रेक भी फाइनल हुआ है मैं करंगी एप्यम कॉज़े पर ही मौजूद हूं और सिर्फ एक ट्रेक इस पर जिसकी कंफरमेशन होना बाती है जहां पर यह बैजिंग प्लाइट लगावा है कंप्लिट प्लाइट यहां से किस तरह यह उपर इंटर्चेंज से कनेक्ट करेंगे यह फिलाल एक आफरी पार्ट रहे गया है तीस के लिए जो एक्सिस के मुतालिक लोकेशन के लिए हुई है यह आपके सामने इस पक यह तर्म बनाय जा रहा है जिसको कवर लीप कहा जाता है यह इस पक बनाके इसको सामने इंटर्चेंज के साथ मिलाएंगे यहां पे काम शुरू कर दिया गया है मिट्टी की बैक फिल वगारा इ प्रोज कालोनी है और एक्सप्रेस वे का रोड बीस की बिल्कुल बंद के साससाथ चलता हा जा रहा यह उपर आप त्रॉक देख रहे हैं इसके नीचे की तरफ एक्सप्रेस पर प्रजेक्ट है जोके बालोज कालोनी रिचक्ष का जाता है यह वाला रूड भी कर्फिर्म ह होगी है इस पर काम चल रहा है यह डंपर भी आपको नदर आ रहा होगा यह पूरा टर्निंग पॉइंट है यह सामने रासा वापस महमुदाबाद बलोच कॉलनी की तरफ को जाते हुए यह उपर चड़ने के लिए रासा है जिन लोगों ने कुरंगी लांडी इंडेस्टरल एरिया इसकी तरफ से आ रहे हैं वो यहां से इस पॉइंट के जरीए उपर इंटरचेंज पे चड़ेंगे और आगे शाफ हैसा इंटरचेंज कईमा बाद और रिवांस होते हुए कार्टर की तरफ को जाएंगे यह सामने जाके इस से कनेक्ट होंगे यह तीसरा रूट है जो कंफर्म हुआ है चौते के बारे में जैसी मुझे क्लिरिफिकेशन होगी मैं इंशाल्ला वो भी आपसे शेयर करूँगा